क्लास आज हम बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक शुरू करने जा रहे हैं, जिसका नाम है calculation of amount of subscription. और सबसे अच्छी बात यह है कि ये टॉपिक के सारे के सारे क्वेश्चन आपको मैं कराऊंगा। आप सब लोग इस टॉपिक को जरूर जरूर रिवीजन कर लेना एक बार घर पे। एक मतलब कि 16 से लेकर 24 तक ये सारे के सारे क्वेश्चन आपको एक एक करके बनाने हैं। मैं आपको एक करके यहाँ पे सारे क्वेश्चन बना के दूंगा, अच्छे से समझा दूंगा, लेकिन आप सब लोगों से रिक्वेस्ट है आराम से सब लोग क्लास इस टॉपिक को पूरा का पूरा अच्छे से समझना, ठीक है। कैलकुलेशन ऑफ सब्सक्रिप्शन, तो पहले मैं टॉपिक समझाता हूँ क्या है और देन हम इसके क्वेश्चंस को बनाएंगे, ठीक है। चलो सब लोग ध्यान से सुनते चले जाओ क्या है ये सब्सक्रिप्शन, देन हम क्वेश्चन को स्टार्ट करेंगे। ओके, चलो हेडिंग डालते हैं यहाँ पे, calculation of amount of subscription, amount of subscription credited to income and expenditure account, income and expenditure account. Class समझना बात को मैं क्या बताना चाह रहा हूं। हमारे NPO में 200 मेंबर हैं। हमारा जो नॉट फॉर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है NPO में 200 मेंबर है और हर मेंबर 1000 रुपए की सब्सक्रिप्शन देता है। अब ये सब्सक्रिप्शन होता क्या है बेसिकली, जितने भी मेंबर होते हैं ना नॉट फॉर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन में, वो लोग थोड़ा थोड़ा सा पैसा जो है वो जोड़ते हैं अपनी जेब से, ताकि NPO के लिए जो भी खर्चा वगैरह हो सके, हमारा जो NPO रन कर सके अच्छे से, उसके लिए एक रकम इकट्ठा हो जाए। अब ये 2000 रुपए साल भर के अंदर, मतलब कि सॉरी 2 लाख रुपए साल भर के अंदर खर्च करेंगे, ये सब्सक्रिप्शन है। NPO के लिए यही सब्सक्रिप्शन क्या हो जाता है, इनकम। क्योंकि ये इनकम है इसीलिए क्लास ये इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में जाता है, किस साइड, क्रेडिट साइड। क्योंकि ये इनकम है तो ये इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट जो मैं सिखाऊंगा बनाना आपको, जो एक्रूअल बेसिस पे बनता है, उस इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में ये जाता है किस side class, credit side. Clear है यहाँ तक? तो ये जो इनकम है, इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में भेज देना है। आई बात समझ? डन। अब सब्सक्रिप्शन में होता क्या है क्लास, कि सबसे पहले हमें इस स्टेटमेंट में लिखना है subscription receive during the year. मान लो 200 मेंबर्स हैं आपके और subscription receive during the year, साल भर में जो आपको सब्सक्रिप्शन मिला, मे बी वो कम मिल सकता है, ज़्यादा मिल सकता है, जो भी सब्सक्रिप्शन आपको साल भर में मिलता है, आपको उसमें दो चीज़ों को ऐड करना पड़ता है।
और दो चीजों को उसमें आपको लेस करना पड़ता है। सब्सक्रिप्शन जो भी आपको मिला है उसमें आपको दो चीजों को ऐड करना पड़ता है और दो चीजों को लेस करना पड़ता है, और फिर जो बैलेंस आएगा वो क्लास आपका इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में किस साइड चला जाएगा, क्रेडिट साइड, यानी कि इनकम बन जाएगी। क्योंकि हमें एक्रूअल बेसिस पे अकाउंटिंग करनी है, तो कितना सब्सक्रिप्शन मिला वो हमारी इनकम नहीं है, इस साल का एक्चुअल कितना है वो हमारी इनकम है कि इस साल की हमारी इनकम कितनी है। तो सीधी सीधी बात, पहले आप फॉर्मेट अच्छे से लर्न करो। Subscription receive during the year, subscription receive during the year, उसमें आपको दो चीजों को ऐड करना है, दो चीजों को आपने लेस करना है, आपका आंसर आ जाएगा। दो चीजों को ऐड करना है, दो चीजों को लेस। क्या क्या ऐड करना है ध्यान समझना। Outstanding, outstanding at the end, इस साल के एंड में जो भी सब्सक्रिप्शन आउटस्टैंडिंग है वो हमें लेना है, यानी कि on the date, on thirty first March two thousand twenty total आपका सब्सक्रिप्शन जो इस साल का आउटस्टैंडिंग है। मान लो कुछ लोगों ने आपको सब्सक्रिप्शन का पैसा नहीं दिया, इतने सारे मेंबर है, कुछ मेंबर ने आपको सब्सक्रिप्शन का पैसा नहीं दिया, तो वो जो सब्सक्रिप्शन आउटस्टैंडिंग है वो आपने ऐड करना है। और लेस क्या करना है क्लास, लेस करना है outstanding at the beginning class, क्योंकि जो इस साल का बिगनिंग है वही पिछले साल का एंड भी है। तो अगर इस साल का एंड आप इस साल में ऐड कर रहे हो तो पिछले साल का जो एंड होगा वो पिछले साल ऐड होगा, इस साल ऐड नहीं होगा। तो आउटस्टैंडिंग बिगनिंग जो है वो आपको माइनस करना है। एडवांस एट द बिगनिंग, जो एडवांस सब्सक्रिप्शन है, एडवांस हमेशा अगले साल के लिए होता है, तो इस साल की बिगनिंग में जो आपको एडवांस मिला है वो इसी साल का है, आपने ऐड करना है। और एडवांस एट द एंड, साल के एंड का जो एडवांस है, एडवांस एट द एंड, वो आपने माइनस करना है। इसके बाद ये जो फिगर आपके पास आएगा, ये figure income and expenditure account में क्रेडिट साइड भेज देना है। मैं रिपीट कर रहा हूं क्लास, आप सबको फॉर्मेट बस पता होना चाहिए। आउटस्टैंडिंग जो है एंड का आपको प्लस करना है, आउटस्टैंडिंग बिगिनिंग का माइनस करना है, एडवांस आपको बिगिनिंग का प्लस करना है और एडवांस एट द एंड आपको माइनस करना है। Outstanding at the end plus करना है, outstanding at the beginning minus करना है, एडवांस जो है वो बिगिनिंग का प्लस करना है और एडवांस जो है वो एंड का माइनस करना है। आपको ये सारी चीजें किताब में दी होंगी, बस आपको ऐड कर देना है और लेस कर देना है, आपका आंसर आ जाएगा कि कितना subscription income and expenditure account में जाएगा क्रेडिट साइड। क्लियर है? बात को समझना।
ये पिछला साल है, प्रीवियस ईयर, मैं मान लेता हूँ जो पिछला साल है वो 18-19 है, जो करंट ईयर है वो 19-20 है और अगला साल जो है वो है 2021। तो ये जो ईयर है ये एक चार अठारह से शुरू होकर 31 मार्च 19 चलेगा और ये एक चार उन्नीस से शुरू होकर 31 मार्च 20 चलेगा और एक चार बीस से शुरू होकर 31 मार्च 21 चलेगा। तो हमें अकाउंटिंग करंट ईयर की करनी है और ये नेक्स्ट ईयर है, तो हमें अकाउंटिंग करनी है वो करंट ईयर की करनी है, यानी कि इस साल की करनी है। तो क्लास आप बात को समझो, जो पिछले साल के एंड में आउटस्टैंडिंग था, जो पिछले साल के एंड में आउटस्टैंडिंग था वही सेम इस साल के बिगिनिंग में भी होगा। क्यों? क्योंकि क्लास जो बैलेंस 31 मार्च 19 का है वही बैलेंस आपका 1 अप्रैल 19 का भी है। क्लियर है क्लास यहाँ तक? जो 31 मार्च 19 का बैलेंस है वही आपका 1 अप्रैल 19 का बैलेंस भी है। तो जो 31 मार्च 19 को बैलेंस होगा वही बैलेंस आपका फर्स्ट ऑफ अप्रैल 2019 को भी होगा। और जो क्लास 31 मार्च 20 का बैलेंस होगा सेम वही एक चार बीस का भी होगा, यानी कि जो इस साल का एंड है वो अगले साल का ओपनिंग होता है। बात को समझना। तो अब मैं आपको ये बता रहा हूं कि आपने outstanding at the end add क्यों किया। क्लास अब बात को समझो, अगर आपका इस साल के एंड में कोई आउटस्टैंडिंग है, मान लो मुझे दस हज़ार रुपये मिलने वाले थे लेकिन मुझे मिले हैं सात हज़ार, तो तीन हज़ार जो आउटस्टैंडिंग है वो मुझे इसी में ऐड करना है क्योंकि वो इस साल का आउटस्टैंडिंग है, मैंने इस साल कमा लिया है लेकिन मुझे मिला नहीं है। सब्सक्रिप्शन इनकम है, हमको मिलना चाहिए था सारे मेंबर से, लेकिन कुछ मेंबर ने पैसा नहीं दिया, तो class outstanding at the end हम यहाँ पे ऐड कर देंगे। उसी तरीके से आउटस्टैंडिंग बिगिनिंग जो है वो पिछले साल के एंड का आउटस्टैंडिंग है, तो वो पिछले साल में ऐड होगा, इस साल ऐड नहीं होगा। इसीलिए आपने आउटस्टैंडिंग एट द एंड को ऐड किया है क्योंकि वो इस साल का है, और बिगिनिंग का माइनस किया क्योंकि जो पैसा मिला है आपको वो इस साल का नहीं, वो पिछले साल का है। उसी तरीके से एडवांस जो है वो बिगिनिंग का प्लस होगा। क्यों? इस साल के शुरू में जो एडवांस मिला है वो आपको इस साल के लिए मिला है, तो ये इस साल की इनकम है, इस साल ऐड हो जाएगा। लेकिन इस साल के एंड में जो एडवांस मिला है वो इस साल का नहीं है, वो अगले साल का है, तो वो अगले साल में ऐड होगा। इसीलिए आपने एडवांस द एंड को क्या किया है, माइनस किया है। तो ये पूरा का पूरा फॉर्मेट आपको अच्छे से लर्न होना चाहिए। आउटस्टैंडिंग एंड का प्लस बिगिनिंग का माइनस, एडवांस बिगिनिंग का प्लस एंड का माइनस। अगर आपको ये फॉर्मेट लर्न है फिर कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी आपको, आप आसानी से सारे के सारे क्वेश्चन बना लोगे। तो एक बार फॉर्मेट देख लो, समझ लो, और जो भी डाउट होगा मैं इसके अलग से आपके लिए क्लास अरेंज कर दूंगा, बट आज मैं एक एक क्वेश्चन खुद कराने वाला हूँ, बहुत ध्यान से अच्छे से समझ लो, क्लास के बाद डाउट ले लेंगे।
चलो ये तो क्लियर हो गया। अब मेरी बात को समझना, ये जो आउटस्टैंडिंग एट द एंड होता है ना, ये पता है क्या होता है, बात को समझना। दो चीजें हैं, एक आउटस्टैंडिंग फॉर दिस ईयर, इस ईयर का आउटस्टैंडिंग पांच हजार है, मान लो इस, इस साल में पांच हजार रुपए नहीं आए। Still outstanding, still outstanding for previous year, पिछले साल का अभी भी आउटस्टैंडिंग दो हजार है, तो टोटल आउटस्टैंडिंग कितना हो गया सात हजार। इसको हम लोग बोलते हैं outstanding on the date. On the date कौन सा डेट, इकतीस मार्च दो हजार बीस। तो हमें यहाँ फॉर्मेट में जो आउटस्टैंडिंग लेना होता है ना, वो ये टोटल है, यानी मैं इस साल का मेरा आउटस्टैंडिंग कितना है ये नहीं लूंगा, और पिछले साल का मेरा आउटस्टैंडिंग कितना है मैं ये नहीं लूंगा, मैं दोनों को जोड़ूंगा कि यार इस साल का पाँच हज़ार रुपये नहीं मिला है और पिछले साल भी कुछ लोगों ने पैसा नहीं दिया है, तो पिछले साल दो हज़ार रुपये नहीं आया है, टोटल जो अमाउंट आया वो सात हज़ार है। तो यानी कि इस साल का पाँच हज़ार, पिछले साल का दो हज़ार, टोटल जो आउटस्टैंडिंग है क्लास हमारा एंड का, यानी कि साल के एंड में इकतीस मार्च बीस को हमारा जो टोटल आउटस्टैंडिंग है, कंप्लीट टोटल आउटस्टैंडिंग, वो कितना है क्लास, वो है सात हज़ार का। तो आउटस्टैंडिंग एट द एंड जो है क्लास वो हमारा कितने का आ रहा है, सेवन थाउजेंड का, सात हज़ार रुपये का हमारा आउटस्टैंडिंग एंड हमको वो लेना है। तो अगर किसी क्वेश्चन में आपको ये वाला फिगर दिया होगा तो आपको ये चेक करना है क्या पिछले साल का भी कुछ आउटस्टैंडिंग है, वो आप ऐड कर दोगे और ऑन द डेट का हमको ले लेना है सात हज़ार, हमें टोटल चाहिए। क्लियर है यहाँ तक? चलो अब आउटस्टैंडिंग बिगिनिंग की बात करते हैं। आउटस्टैंडिंग बिगिनिंग का मतलब ये है कि पिछला साल, देखो आपको सबको पता होना चाहिए, इकतीस मार्च उन्नीस पिछला साल है, इकतीस मार्च बीस इस साल है, तो ये चीज आपका बिगिनिंग है और ये चीज आपका एंड है। एक चार उन्नीस को भी आप बिगिनिंग कह सकते हो, एक ही बात है। थर्टी फर्स्ट मार्च नाइनटीन कह लो या एक अप्रैल उन्नीस कह लो, दोनों ही बिगिनिंग है। और एंड कौन सा, इकतीस मार्च बीस। ओके, तो इकतीस मार्च उन्नीस को आउटस्टैंडिंग मान लो अठारह सौ रुपये है, जिसमें से पंद्रह सौ रुपये इस साल मिल गया, तीन सौ रुपये अभी भी आउटस्टैंडिंग है। बात को समझना, आउटस्टैंडिंग बिगिनिंग जो है वो अठारह सौ है, यानी कि पिछले साल के एंड में या इस साल के बिगिनिंग में जो आउटस्टैंडिंग है वो अठारह सौ रुपये है, जिसमें से पंद्रह सौ रुपये आपको मिल गया और तीन सौ रुपये आपका अभी भी आउटस्टैंडिंग है, वो आपको मिला नहीं है। तो हम ये कह सकते हैं कि जो हमारा आउटस्टैंडिंग बिगिनिंग है वो अठारह सौ है। हमारा आउटस्टैंडिंग बिगिनिंग जो है वो कितना है, अठारह सौ है, जिसमें से पंद्रह सौ रुपये हमको मिल गए और तीन सौ रुपये हमारा अभी भी आउटस्टैंडिंग है। तो हमारा जो टोटल आउटस्टैंडिंग अमाउंट आएगा वो कितना क्लास आएगा, वो आएगा एटीन हंड्रेड। तो हमें यहाँ पे फॉर्मेट में जो लेना होता है ना आउटस्टैंडिंग एट द बिगिनिंग, ये टोटल ही लेना होता है, ध्यान रखना।
हमें फॉर्मेट में जो आउटस्टैंडिंग बिगनिंग लेना है क्लास, वो टोटल लेना है कि साल के शुरू में कितना आउटस्टैंडिंग था, कितना मिला है, कितना अभी भी आउटस्टैंडिंग है, मुझे उससे मतलब नहीं है, मुझे 1800 चाहिए। तो अगर किसी क्वेश्चन में 1500 और 300 दिया है तो मैं ऐड कर दूंगा, और किसी क्वेश्चन में क्लास अगर 1800 दिया है तो फिर मैं इस 1500 को और 300 को देखूंगा भी नहीं। तो कहने का मतलब ये है क्लास, ये जो आउटस्टैंडिंग एट द एंड है, ये हमें वो लेना है कि साल के एंड में टोटल हमारा कितना आउटस्टैंडिंग है, और आउटस्टैंडिंग बिगिनिंग का मतलब क्या है, साल के शुरू में हमारा कितना आउटस्टैंडिंग था। ओके, तो ये हमारा फॉर्मेट है, ये फॉर्मेट आपको अच्छे से लर्न कर लेना है, <clears throat> किसी भी कीमत पे ये फॉर्मेट आपको लर्न होना चाहिए। बस आज की बात है, आज का थोड़ा सा टफ रहेगा कंटेंट, वो भी इतना ज़्यादा नहीं, नॉर्मल है, टफ भी नहीं है, नॉर्मल है। लेकिन इसके बाद से हम जो भी पढ़ेंगे वो इंटरेस्टिंग होगा, वो ईजी होगा। हम क्लास बहुत ही जल्दी 3 से 4 क्लास के अंदर अपना पूरा 10 नंबर NPO कवर करने वाले हैं। तो सब लोग मेहनत अपनी जारी रखना, ये नहीं कि डाउन हो जाओ आप, शुरू में एनर्जी थी अब डाउन, ऐसा नहीं है। पूरे मैं आपको रोज़ पढ़ाता हूँ, रोज़ मेरी एनर्जी का लेवल, रोज़ मेरा क्यूरियोसिटी, मेरा इंटरेस्ट, वो सब जो है वो आपको मिलेगा सेम। उसी तरीके से आप भी अपनी पढ़ाई करो, मेहनत करो। NPO में 10 नंबर लाना है, मैं टेस्ट कंडक्ट करूंगा, उसके बाद ध्यान रखना। चलो अब क्वेश्चन नंबर 16 से लेकर हम शुरू करते हैं कि क्वेश्चन। तो मेरा सबसे पहला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 19। चलो सब लोग जरा स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन 19। मैं 19 क्वेश्चन को पूरे फॉर्मेट के साथ करूंगा अच्छे से, और आगे के सारे क्वेश्चन भी आपको उसी फॉर्मेट के साथ करना है। क्लियर है यहाँ तक? क्या लिखा है चेक करते हैं। From the following information calculate the amount of subscription to be credited to income and expenditure account. तो हम स्टेटमेंट बना लेते हैं, हम एक स्टेटमेंट बना लेते हैं, क्या, कैलकुलेशन ऑफ सॉल्यूशन 19, मेरे साथ साथ लिखते चलो, ठीक है। Calculation of subscription to be credited to income and expenditure account, ठीक है, ये करना है। मैं पहले ना एक काम करता हूँ ना, पूरा फॉर्मेट अच्छे से डिजाइन कर लेता हूँ, फिर हम करेंगे क्वेश्चंस को, ठीक है। चलो तो सबसे पहले आप क्या लिखते हो बताओ जरा। सबसे पहले आप लिखते हो subscription received during the year, ठीक है, subscription received during the year. मैं दो चीजें इसमें ऐड करूंगा, ठीक है, मुझे दो चीजें ऐड करनी है और दो चीजें मुझे लेस करनी है। उसके बाद जो फिगर यहाँ पे आएगा वो credited to income and expenditure account, तो वो अमाउंट आपका इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में कहाँ चला जाएगा, क्रेडिट साइड। क्या क्या मुझे क्लास ऐड करना है बताओ जरा, फटाफट बताते चले जाओ। आउटस्टैंडिंग एट द एंड, और क्या माइनस करना है, वही आउटस्टैंडिंग एट द बिगनिंग, और क्या प्लस करना है मुझे, एडवांस एट द बिगनिंग, और माइनस क्या करना है मुझे, एडवांस एट द एंड। ठीक है, तो ये पूरा फॉर्मेट मैंने जो वहीं ऊपर लिखा था उसको मैंने यहाँ पे रेडी कर दिया। तो अब मैं क्या करूंगा, फिगर उठा उठा के रख दूंगा। ओके, चलो मेरे साथ चेक करो। Subscription receive during the year तीन लाख रुपए, जो सब्सक्रिप्शन आपको मिला हुआ है ड्यूरिंग द ईयर वो तीन लाख का मिला है, तो मैं यहाँ रख देता हूँ थ्री लैक्स। एक एक फिगर ध्यान से समझना। सब्सक्रिप्शन रिसीव कितना है, तीन लाख रुपए। आउटस्टैंडिंग, क्लास ध्यान रखना, आउटस्टैंडिंग का मतलब होता है ड्यू बट नॉट रिसीव, या आप कह सकते हो एरियर। एरियर का मतलब भी क्या होता है, आउटस्टैंडिंग, और ड्यू बट नॉट रिसीव नहीं मिला अभी तक तो वो भी आउटस्टैंडिंग है। ठीक है क्लास यहाँ तक। तो आउटस्टैंडिंग बिगनिंग का पांच हजार है, आउटस्टैंडिंग एंड का पच्चीस हजार है। समझ रहे हो बात को? तो एंड का आपने प्लस करना है ट्वेंटी फाइव थाउजेंड, और जो आउटस्टैंडिंग बिगनिंग है वो आपको माइनस करना है, वो है फिफ्टी थाउजेंड। ओके, अब आते हैं एडवांस पे। तो एडवांस जो है बिगनिंग का है तीस हजार और एंड का है सत्तर हजार। तो एडवांस बिगनिंग का है थर्टी थाउजेंड और एंड का कितना है सेवेंटी थाउजेंड। बस हम इसको सॉल्व कर लेंगे और हमारा आंसर आ चुका है। बच्चों ध्यान रखना, आउटस्टैंडिंग आपको बिगनिंग का दिया हुआ है और एंड का दिया हुआ है, तो ये आंसर आ गया two lakh thirty five thousand. आप चेक कर लेना, आंसर जो है वो आ गया two lakh thirty five thousand. Okay, तो आउटस्टैंडिंग हमको बिगनिंग का एंड का ऑन द डेट दिया हुआ है सीधा सीधा कि भाई इस डेट को इतना आउटस्टैंडिंग है, चेक करो, इस डेट को इतना आउटस्टैंडिंग है, इस डेट को इतना आउटस्टैंडिंग है। अब नीचे एक लाइन और लिखी है, क्या लिखा है, subscription still outstanding for year eighteen nineteen ten thousand, यानी कि सब्सक्रिप्शन अभी भी आउटस्टैंडिंग है दो हज़ार अठारह उन्नीस, यानी कि पिछले साल का, अठारह उन्नीस पिछला साल है, उन्नीस बीस ये साल है, तो पिछले साल का दस हजार अभी भी आउटस्टैंडिंग है, लेकिन मैंने इसको इग्नोर किया। पता है क्यों? क्लास सुनो मेरी बात, जब हमको ऑन द डेट का आउटस्टैंडिंग दे रखा है एरियर पच्चीस हजार है, तो इसमें से दस हजार जो है वो पिछले साल का है, इस साल का पंद्रह हजार होगा, तभी तो टोटल आपको आउटस्टैंडिंग पच्चीस हजार दे रखा है। समझो बात को, आउटस्टैंडिंग जो है पिछले साल का दस हजार है, इस साल का पंद्रह हजार है, और जो टोटल आउटस्टैंडिंग है आपका वो कितना दे रखा है आपको ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। जब मुझे ये टोटल पच्चीस हजार दिया है तो मैं ये दस हजार को क्यों लूं? बात को समझना, मुझे हमेशा आउटस्टैंडिंग टोटल लेना होता है ऑन द डेट. सीधा डेट लिखी है, डेट के सामने लिखा हुआ है कि इतना आउटस्टैंडिंग है पच्चीस हजार, खत्म बात, वो टोटल है, वो उस डेट को टोटल आउटस्टैंडिंग है, पिछले साल का दस हजार है, इस साल का पंद्रह हजार है, तो हमें इसको इग्नोर करना है स्टिल एरियर को।
समझ रहे हो बात को? लेकिन अगर यहीं पे लिखा होता आउटस्टैंडिंग फॉर दिस ईयर पंद्रह हजार, तो इस साल का पंद्रह हजार है, पिछले साल का दस हजार है, तो मैं टोटल कितना लेता पच्चीस। लेकिन ऐसा नहीं है, इसमें पच्चीस हजार टोटल दिया हुआ है, तो आपको और कुछ भी काउंट नहीं करना है। आगे बात समझ? तो ये नाइनटीन क्वेश्चन हमारा कंप्लीट हो गया, आप आंसर देख लो नाइनटीन क्वेश्चन। चलो अब इसके बाद करेंगे ट्वेंटी वन। आ जाओ सब लोग ट्वेंटी वन पे। फॉर्मेट हमारा बिल्कुल सेम रहेगा, मैं कुछ भी चेंज नहीं करूंगा फॉर्मेट में, मैं कोई चेंज नहीं करूंगा। लो मैंने बिल्कुल सेम फॉर्मेट रखा है, मैं ये चीज़ें मिटा देता हूँ क्लास, हम इसी को इसी फॉर्मेट में करेंगे, कोई भी चेंज नहीं करेंगे, सारा काम इसी फॉर्मेट में होगा। बस नाइनटीन की जगह मैं लिख दूंगा class question number twenty one. Okay, solution twenty one. चलो चेक करते हैं ट्वेंटी वन में क्या लिखा है। सब लोग जरा आ जाओ, सब लोग जरा ध्यान से आ जाओ, पढ़ते हैं। How are the following item subscription of income and expenditure shown income and expenditure account and balance sheet. तो ये कह रहे हैं कि बैलेंस शीट में क्या क्या आएगा और इनकम एंड एक्सपेंडिचर में क्या क्या आएगा। क्लास ध्यान रखना, subscription receive during the year तो इतना है, आप सबको पता है, रिसीव ड्यूरिंग द ईयर है four lakh fifty eight thousand five hundred. तो subscription receive during the year है four lakh fifty eight thousand five hundred. दो चीज़ें प्लस करनी है, दो चीज़ें माइनस करनी है, तो देखते हैं क्या क्या प्लस करना है। तो हमें सबसे पहले प्लस करना है outstanding on plus thirty first March two thousand nineteen हमारा बिगनिंग है, ये हमारा एडवांस बिगनिंग है, तो आउटस्टैंडिंग बिगनिंग तीस हज़ार है, आउटस्टैंडिंग बिगनिंग जो है तीस हज़ार है, हम माइनस करते हैं आउटस्टैंडिंग बिगनिंग को। एडवांस बिगनिंग जो है वो हमारा प्लस होता है ट्वेंटी टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड, ठीक है। तो आउटस्टैंडिंग बिगनिंग हमने क्या कर दिया माइनस, और एडवांस बिगनिंग क्या हो गया प्लस, यही तो होता है प्लस माइनस। अब आगे देखते हैं, लिखा है कि subscription receive in advance, advance at the end तेरह हजार पाँच सौ और आउटस्टैंडिंग एट द एंड दे रखा है सैंतीस पाँच सौ, थर्टी सेवन फाइव हंड्रेड। तो आउटस्टैंडिंग एट द एंड है थर्टी सेवन फाइव हंड्रेड और एडवांस एट द एंड है थर्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड। तो four lakh fifty eight thousand five hundred है, तो हम इनको ऐड करेंगे, इनको लेस करेंगे, तो हमारा आंसर आ गया फोर लाख सेवेंटी फाइव थाउजेंड। एक सेकंड, एक सेकंड क्लास, एक second. Subscription receive during the year कितना है class? Received three lakh fifty eight thousand five hundred है, three lakh fifty eight thousand five hundred class, मैंने फोर लिखा हुआ है, three lakh fifty eight thousand five hundred है और ये आंसर आ गया three lakh seventy five thousand. Okay, यानी कि three lakh seventy five thousand आ गया मेरा सब्सक्रिप्शन जो इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में क्रेडिट साइड जाता है, three lakh seventy five thousand. Okay, तो ये हो गया 21 का पूरा का पूरा सॉल्यूशन। अब अगर आप इसको देखो तो इसमें क्या लिखा है, जो सब्सक्रिप्शन आउटस्टैंडिंग है on the date, on the date का मतलब टोटल, टोटल सैंतीस पाँच सौ है, जिसमें से पिछले साल का है बारह हजार पाँच सौ और ट्वेंटी फाइव थाउजेंड इस साल का है। तो मुझे इससे क्या मतलब है, मुझे तो टोटल चाहिए। अगर मुझे टोटल मिल गया थर्टी सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड तो मुझे इससे कोई मतलब नहीं है, इस इंक्लूड से मुझे कोई लेना देना नहीं है। तो ये हमारा आंसर आ गया। ऐसा ही क्वेश्चन क्लास थ्री मार्क्स में बोर्ड में पूछा जाता है या बड़े क्वेश्चन का पार्ट बनता है। ये टॉपिक क्लास एक एक क्वेश्चन अच्छे से कराऊंगा ताकि आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो जाए। तो I hope कि अब ये वाला क्वेश्चन भी आपको क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाओ, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी। ट्वेंटी क्वेश्चन करते हैं। आप क्लास इसका एक बार आंसर देख लो, ये रहा, और इसके बाद हम करेंगे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी। तो ये वो नाइनटीन हो गया। मैं इसी फॉर्मेट में ट्वेंटी करूंगा तो मैं मिटा देता हूँ क्लास सारी चीज़ें, आप लोगों ने लिख लिया होगा, मैं इसको मिटा देता हूँ। अब जरा आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी पे। ओके चलो सब लोग मेरे साथ साथ ट्वेंटी क्वेश्चन पे आ जाओ, जल्दी से ट्वेंटी क्वेश्चन बनाते हैं, एक एक करके सारे क्वेश्चन आप कॉपी में भी लिखते चले जाओ फटाफट। इसमें लिखा है फ्रॉम द फॉलोइंग पर्टिकुलर्स। अच्छा, इसमें जो रही बात बैलेंस शीट की, तो मैं बता दूं आपको आउटस्टैंडिंग जो है वो बैलेंस शीट में असेट आता है, एडवांस आता है लाइबिलिटी, आउटस्टैंडिंग आता है असेट, एडवांस आता है लाइबिलिटी। तो एडवांस सब्सक्रिप्शन का मतलब क्या, एडवांस इनकम, आपने एडवांस इनकम जनरेट की है तो एडवांस इनकम हमारे लिए लाइबिलिटी है। और अक्रूड इनकम या आउटस्टैंडिंग इनकम हमने कमा लिया लेकिन हमको मिला नहीं, मिलना चाहिए था लेकिन मिला नहीं, तो वो चीज़ हमारे लिए असेट है, क्योंकि हमने तो कमा लिया ना लेकिन हमको मिला नहीं है, तो आज नहीं तो कल मिल ही जाएगा, तो आपके लिए असेट है। चलो मेरे साथ साथ ट्वेंटी क्वेश्चन चेक करो, क्या है ट्वेंटी क्वेश्चन। सब्सक्रिप्शन एरियर मतलब आउटस्टैंडिंग बिगिनिंग, आउटस्टैंडिंग बिगिनिंग पाँच सौ दे रखा है, तो देखो मैं लिख देता हूँ यहाँ पे आउटस्टैंडिंग बिगिनिंग पाँच सौ मैंने माइनस कर दिया, यानी कि साल के शुरू में जो आउटस्टैंडिंग था वो था पाँच सौ रुपए का। ओके, एडवांस बिगिनिंग का है on thirty first March nineteen for the year thirty first March twenty, यानी कि थर्टी फर्स्ट मार्च नाइनटीन यानी कि पिछले साल इस साल के लिए एडवांस दे दिया, तो यानी कि ये एडवांस एट द बिगिनिंग है इलेवन हंड्रेड। तो ये दो चीज़ें हो गई हमारी, एडवांस बिगिनिंग जो है वो आपका प्लस होता है इलेवन हंड्रेड। ओके चलो ठीक है, आगे देखते हैं। बच्चों सुनना मेरी बात ध्यान से, एक बार पहले आप डी पॉइंट पे आओ, क्या लिखा है, subscription outstanding for the year. तो मुझे बताओ सब लोग, ये ऑन द डेट है या फॉर द ईयर है? फॉर द ईयर, यानी कि ये जो चार सौ रुपये आउटस्टैंडिंग है ये सिर्फ इस साल का है, ओनली फॉर नाइनटीन ट्वेंटी। ध्यान रखना, ये जो चार सौ रुपये का आउटस्टैंडिंग है क्लास आपका, ये सिर्फ और सिर्फ इस साल का आउटस्टैंडिंग है, यानी कि इस साल मेंबर से चार सौ रुपये आपको नहीं मिले। अगर ये ऑन द डेट होता, सीधे ऑन द डेट को इतना आउटस्टैंडिंग है, तो मैं यहाँ पे इसको लिख देता आउटस्टैंडिंग एट द एंड के सामने। लेकिन क्योंकि ये ऑन द डेट नहीं है, ये फॉर द ईयर है, तो ये जो आउटस्टैंडिंग है आपका चार सौ रुपये, ये इस साल का है। तो मुझे ये पता करना है कि पिछले साल का अभी भी कितना आउटस्टैंडिंग है, यानी कि इस साल इस साल का तो चार सौ रुपये बकाया है, पेंडिंग है जो नहीं मिला है। एक काम करते हैं, पिछले साल का देखने के लिए पॉइंट नंबर सी पढ़ते हैं। सब्सक्रिप्शन रिसीव है पैंतीस हज़ार चार सौ, thirty five thousand four hundred, तो मैं लिख देता हूँ थर्टी फाइव थाउजेंड फोर हंड्रेड। तो अब हम इसमें प्लस करेंगे आउटस्टैंडिंग एंड, मेरी बात को समझना, इस जो आपको पैंतीस हज़ार चार सौ रुपये का सब्सक्रिप्शन मिला हुआ है, इसके अंदर चार सौ रुपये का जो सब्सक्रिप्शन है वो पिछले साल का है। बात को समझना, पिछले साल का आउटस्टैंडिंग था कितना, सबसे ऊपर लिखा हुआ है पाँच सौ, जिसमें से मिल कितना गया चार सौ। समझ रहे हो बात को, कभी भी पाँच सौ से ज़्यादा तो मिलेगा ही नहीं, जब आउटस्टैंडिंग बिगनिंग का पाँच सौ तो ज़्यादा ज़्यादा तो मिलेगा नहीं उससे। तो पिछले साल का बिगनिंग आउटस्टैंडिंग कितना है पाँच सौ, जिसमें से चार सौ मिल गया, यानी कि अभी भी आउटस्टैंडिंग फॉर प्रीवियस ईयर जो है वो सौ रुपये है। तो टोटल आउटस्टैंडिंग हमारा आ गया पाँच सौ। आई रिपीट कि आउटस्टैंडिंग पिछले साल का जो है, पिछले साल का जो आउटस्टैंडिंग है वो अभी भी सौ रुपये है, इस साल का चार सौ बुक में दिया हुआ है, तो आउटस्टैंडिंग एट द एंड आएगा पाँच सौ, यानी कि इकतीस मार्च को जो टोटल आउटस्टैंडिंग है, इकतीस मार्च को जो टोटल आउटस्टैंडिंग है वो पाँच सौ रुपये है। थर्टी फर्स्ट मार्च को जो टोटल आउटस्टैंडिंग है क्लास वो कितना है पाँच सौ रुपये, जिसमें से सौ रुपये जो आउटस्टैंडिंग है वो पिछले साल का है और चार सौ रुपये आउटस्टैंडिंग इस साल का है। तो जब कभी ऑन द डेट नहीं दिया होता ना तो हमें ये कैलकुलेशन करना है। भाई सीधी सी बात है, पिछले साल का पाँच सौ रुपये था आउटस्टैंडिंग, ये रहा एरियर, जिसमें से चार सौ आपको इस साल मिल गया, तो अभी भी आउटस्टैंडिंग सौ रुपये है। और जो बारह सौ रुपये मिला है ना वो इकतीस मार्च इक्कीस यानी कि नेक्स्ट ईयर के लिए, और तीन सौ रुपये इकतीस मार्च बाईस को मिला है। बच्चों हमेशा ध्यान रखना, हमेशा ध्यान रखना, ये पॉइंट कभी भी कंफ्यूजन नहीं होगा। अगले साल के लिए जो पैसा मिला है नेक्स्ट ईयर के लिए वो हमेशा एडवांस एट द एंड होगा। तो इस क्वेश्चन में एडवांस एट द एंड पंद्रह सौ है, क्योंकि जो अगले साल का है वो आपका बारह सौ है और उससे भी अगले साल का जो है वो तीन सौ है। भैया एडवांस जरूरी नहीं है कि अगले साल का ही हो, अगला साल का भी हो सकता है, अगले से अगले का भी हो सकता है, अगले से अगले से अगले का भी हो सकता है। कोई हमें दस साल का एडवांस दे दे, हमें क्या प्रॉब्लम है। तो एडवांस एट द एंड का मतलब क्या है कि इस साल के एंड में आपको अगले साल के लिए कितना एडवांस मिला है। तो मैं इसको टोटल कर लेता हूं, आंसर हमारा आ जाएगा थर्टी फाइव थाउजेंड।
तो ये तीन क्वेश्चन मैंने कराए क्लास आपको लाइन बाय लाइन एक एक करके 19, 20, 21। आई होप कि बहुत हद तक आपका अच्छे से क्लियर हो गया होगा 19, 20, 21। क्लियर है यहाँ तक? तो outstanding beginning, outstanding end, advance beginning, advance end, बच्चों चार ही तो पॉइंट है, क्या प्रॉब्लम है, चार ही पॉइंट है। और एडवांस एट द एंड तो दिया होता है 1200 और 300, सब कुछ दिया है बुक में क्लास। मैं आपको और भी क्वेश्चन कराता हूँ, एक एक करके और क्वेश्चंस को देखते हैं, अच्छे से जरा समझने की कोशिश करते हैं, ठीक है। चलो अब सब लोग आ जाओ जरा क्वेश्चन नंबर 17 पे, ठीक लगा लेना, very important question before exam. जब आप एग्जामिनेशन में जाओगे उससे पहले मैं आपको 17 क्वेश्चन कराऊंगा। 17 क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, अच्छे से जरा इस क्वेश्चन को समझना, बहुत ही इंटरेस्टिंग और सिंपल सा क्वेश्चन है 17 question. Subscription receive during the year 31 March 2020 are, तो आपको जो सब्सक्रिप्शन मिला हुआ है क्लास वो मिला है 89,200, जिसमें से 1600 पिछले साल का मिला है, इस साल का मिला है 84,400 और अगले साल का, बच्चों मैंने आपको बार बार कहा था जो हमें अगले साल का मिलता है वो तो एडवांस एट द एंड है, उस पर कोई दो राय नहीं है, वो तो आप एडवांस एट द एंड देख के लिख ही लोगे कि भैया अगर आपको अगले साल के लिए 3200 मिल रहा है तो वो एडवांस एट द एंड है और वो माइनस होता है, ये चीज़ तो क्लियर हो गई, ठीक है। आगे क्या लिखा है, there are 450 members each paying annual subscription 200। एक मुझे बात बताओ, 450 मेंबर है, हर कोई 200 रुपये सब्सक्रिप्शन दे रहा है, खत्म, आ गया आंसर 90,000। भैया मेरे पास 450 मेंबर हैं, हर कोई 200 रुपये सब्सक्रिप्शन दे रहा है, तो मेरा आंसर आ जाएगा 90,000 का। मैं ये रहा यहाँ पे क्लास क्वेश्चन को मिटा देता हूँ जैसे पहले किया था। अब इस क्वेश्चन को देखते हैं, 17 क्वेश्चन को मैं इन सब चीज़ों को मिटा देता हूँ, ठीक है। फॉर्मेट हमारा वही है तो मैं बार बार फॉर्मेट नहीं बना रहा, मैंने फॉर्मेट एक ही बार में बना रखा है, आप वहाँ पे देख लो, ठीक है, एट द एंड, ठीक है, डन। चलो, तो आपको जो सब्सक्रिप्शन रिसीव हुआ है वो हुआ है 89,200, क्लियर है यहाँ तक, 89,200। एडवांस एट द एंड जो है 3200 है। अबे सीधी सी बात है भाई कि मेरे पास 450 मेंबर हैं, हर कोई सब्सक्रिप्शन 200 रुपये देगा तो मेरी हर साल की जो इनकम आएगी वो कितनी आएगी, 90,000। एवरी ईयर जो है 450 मेंबर 200 के हिसाब से मेरे को सब्सक्रिप्शन दे देंगे तो मेरी जो इनकम बनेगी वो बनेगी 90,000। लेकिन प्रॉब्लम तो यही है ना कि सब लोग नहीं देते, कुछ लोग एडवांस दे देते हैं, कुछ लोग पुराना भी नहीं देते, जिसकी वजह से हमें कैलकुलेशन करनी पड़ रही है। अब सवाल ये है सर आंसर तो 90,000 आ गया, आप किताब में देख भी लेना, तो क्या नाइन्टी थाउजेंड ही हम आंसर लिख देंगे ऐसे ही, हम आगे कुछ नहीं करेंगे? नहीं बच्चों नहीं, हमें पूरा क्वेश्चन सॉल्व करना है अच्छे से, कंप्लीट तरीके से हम पूरा क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, उसके बाद जाकर हमारा आंसर आएगा। तो हमें एक एक करके सारे क्वेश्चन मतलब सारे पॉइंट्स को करना है, पूरा का पूरा क्वेश्चन करेंगे तभी हो पाएगा, अदरवाइज क्वेश्चन में गलत हो जाएगा, ध्यान रखना। क्योंकि आपका इनकम एंड एक्सपेंडिचर तो बन जाएगा, पर कल को बैलेंस शीट भी सिखाऊंगा आपको, फिर वो बैलेंस शीट कैसे बनेगा। तो इसीलिए आप ध्यान रखना कि ये पूरा का पूरा क्लास आपका क्वेश्चन, हर टॉपिक आपको सॉल्व करना है, इसके अंदर ये सारी चीज़ें लिखनी है, तब जाके आंसर 90 आना चाहिए। हाँ, लेकिन ये जरूर है कि आंसर तो 90,000 ही आएगा। तो सब लोग ध्यान से समझना। आउटस्टैंडिंग मेरे को मिल चुका है, ये रहा क्वेश्चन 17 कर रहे हैं। आउटस्टैंडिंग जो है वो आपको साफ-साफ यहाँ दे रखा है, जरा क्वेश्चन पढ़ के देखना सब लोग, साफ-साफ दिया हुआ है, चेक करो। 1800 were in arrear for the ended 31 March 19। तो 31 मार्च 19 कौन सा साल होता है? पिछले साल। तो पिछले साल का आउटस्टैंडिंग आपको 1800 साफ साफ दे रखा है, तो आउटस्टैंडिंग बिगनिंग लिख दो आप 1800। समझ गए बात को? देखो जो जो क्वेश्चन में दिया हुआ बच्चों मैंने वही उठा कर रखा है, मैंने कोई भी कैलकुलेशन कुछ नहीं किया है। एडवांस एंड दिया हुआ है, आउटस्टैंडिंग बिगनिंग 1800 दिया हुआ है। अब मुझे इसमें एडवांस बिगनिंग तो क्वेश्चन में दिखा नहीं, आउटस्टैंडिंग एट द एंड लिखते हैं। तो जरा ध्यान से सब लोग मेरी बात सुनना, आप सब लोग मेरी बात ध्यान से सुनना। आपके पास कितने मेंबर हैं? 450। हर मेंबर कितने रुपए देता है? 200 रुपए। तो आपको हर साल पैसे कितने मिलेंगे सर? 90,000। हर साल जो पैसे मिलेंगे आपको 90,000 मिलेंगे, है ना, एवरी ईयर। तो करंट ईयर में भी आपको पैसा कितना मिलना चाहिए? 90,000। लेकिन करंट ईयर में आपने रिसीव कितना किया है? आपको हर साल 90,000 मिलना चाहिए, लेकिन आपने रिसीव कितना किया है इस साल? चेक करो, चेक करो सब लोग, आओ क्वेश्चन पे। इस साल आपको 84,400 मिला है। अरे यार सीधी सी बात है, मुझे मिलने चाहिए थे 90,000, मुझे मिलना चाहिए था 90,000, लेकिन मुझे मिला कितना है? 84,400। तो यानी कि आउटस्टैंडिंग फॉर दिस ईयर, इस साल का आउटस्टैंडिंग मेरा है 5600। ध्यान रखना ये मेरा टोटल आउटस्टैंडिंग नहीं है, ये सिर्फ इसी इसी साल का आउटस्टैंडिंग है। बच्चों जब मुझे हर साल 90,000 मिलना चाहिए तो मुझे इस साल भी 90 मिलना चाहिए, लेकिन मेरे को इस साल मिला कितना है? 84,400। यानी मेरा इस साल का आउटस्टैंडिंग कितना है? 5600, यानी कि 5,600 रुपये जो मेरा आउटस्टैंडिंग है ये सिर्फ इस साल का है। और आउटस्टैंडिंग फॉर प्रीवियस ईयर, क्योंकि हमको तो टोटल चाहिए, हमको ये जो मिलेगा यही इनकम एंड एक्सपेंडिचर में मतलब कि जाएगा।
तो हमें टोटल आउटस्टैंडिंग चाहिए, समझ रहे हो बात को? तो आउटस्टैंडिंग जो है इस साल का छप्पन सौ है, पिछले साल का आउटस्टैंडिंग दो सौ है। अब सर ये आपको कैसे पता चला कि पिछले साल का आउटस्टैंडिंग टू हंड्रेड है? सब लोग जरा इसके लिए क्वेश्चन पे आओ, आप समझ जाओगे। सुनो मेरी बात को, ये रहा सेवनटीन क्वेश्चन। आपका जो आउटस्टैंडिंग था ओपनिंग में वो यहाँ पे लिखा हुआ है क्वेश्चन में। ओपनिंग में आपका आउटस्टैंडिंग कितना था मुझे बताओ? ओपनिंग में क्लास आपका जो आउटस्टैंडिंग था वो कितना था बताओ? ओपनिंग में आउटस्टैंडिंग था अठारह सौ रुपए, जिसमें से जिस अठारह सौ में से आपको मिल कितना गया है क्लास सोलह सौ, यानी कि दो सौ रुपए अभी भी आपका पिछले साल का आउटस्टैंडिंग है। समझना बात को, आउटस्टैंडिंग बिगनिंग का अठारह सौ है, जिसमें से आपको मिल कितना गया है सोलह सौ, तो अभी भी पिछले साल का जो आपका आउटस्टैंडिंग है वो क्लास कितना है दो सौ। तो आपका जो आउटस्टैंडिंग एट the end है, यानी कि ऑन the date को इकतीस मार्च बीस, सिर्फ इस तारीख को जो मेरा टोटल आउटस्टैंडिंग है वो फिफ्टी एट हंड्रेड है, यानी कि क्लास जिसमें से दो सौ रुपये आपका इस साल का है, और सॉरी पिछले साल का है, और फिफ्टी सिक्स हंड्रेड आपका जो है वो दिस ईयर सिर्फ इस साल का है। तो ये हमारा क्वेश्चन हो गया सेवनटीन कंप्लीट। तो इस तरीके से आप सेवनटीन क्वेश्चन जो है वो पूरा का पूरा बना सकते हो। पूरा फुल फ्लेज क्वेश्चन है, पूरा कंप्लीट है, कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं है इसमें। आप यहाँ से यहाँ तक सॉल्व करके भी देख लोगे तो आपका जो आंसर आएगा वो नाइन्टी थाउजेंड ही आएगा सॉल्व करने के बाद भी। आगे बात समझ, तो ये हो गया आपका नाइन्टी थाउजेंड। ले लो क्लास स्क्रीनशॉट, सेवनटीन क्वेश्चन हमारा डन हो गया। अब हम आते हैं जरा एटीन क्वेश्चन पे। ध्यान से समझना है कि क्वेश्चन, तो मैं इसको हटा देता हूँ। एटीन क्वेश्चन बनाते हैं। ये लो मैंने इन्फॉर्मेशन मिटा दी। मैं एक ही फॉर्मेट के अंदर सारे क्वेश्चन बना रहा हूँ क्योंकि क्लास सब एक ही जैसा ही है, कुछ भी अलग नहीं है। आज क्लास टारगेट बना लो, आज किसी भी कीमत पे ये टॉपिक पूरा खत्म करके ही सोना है। एक एक क्वेश्चन को अच्छे से समझो, दिमाग लगाओ क्लास, बिल्कुल भी मैं चैप्टर खराब नहीं करना चाहता। ये टॉपिक ऐसा भी होता है कई बार टॉपिक आता ही नहीं पेपर में, लेकिन फिर भी बच्चों इस टॉपिक के फोबिया की वजह से, डर की वजह से आप जो है आगे नहीं करते अच्छे से प्रिपरेशन। लेकिन इस टॉपिक का आगे ज़्यादा कोई लेना देना नहीं है, ये बड़े क्वेश्चन का एक छोटा सा पार्ट बन सकता है या सीधा सीधा यही क्वेश्चन आ सकता है तीन नंबर में। तो प्लीज़ इस क्वेश्चन को जरूर घर पे बना लेना। दिक्कत परेशानी जो भी होगी वो मैं सॉल्व कराऊंगा आपको। मैं एक ही क्वेश्चन करा रहा हूँ ताकि कोई डाउट आए ही ना, सारे क्वेश्चन मैं खुद ही करा रहा हूँ। जहाँ दिक्कत होगी क्लास आप मुझसे पूछ सकते हो, लेकिन खुद प्रिपरेशन करना उसके बाद। एटीन पे आओ, सब लोग मुझे पढ़ते हैं क्लास, देखो जरा। During the year subscription receive चार लाख नौ हज़ार। आपको जो सब्सक्रिप्शन मिला है वो मिला है चार लाख नौ हज़ार, फोर लाख नाइन थाउजेंड, जिसमें से आपको जो पिछले साल का मिला है इकतीस मार्च उन्नीस का वो पाँच हज़ार मिला है।
आपको जो अगले साल का मिला है दस हज़ार। बच्चों आप सबको पता है ये जो टेन थाउजेंड है ये हमेशा क्या होता है, एडवांस एट द एंड. तो लो मैं इस क्वेश्चन में भी लिख देता हूँ, एडवांस एट द एंड कितना हो गया टेन थाउजेंड, और सब्सक्रिप्शन जो मिला है ये हो गया फोर लाख नाइन थाउजेंड। किसी और टीचर ने आपको क्या कराया ये मुझे नहीं पता, मैं आपको अपने हिसाब से करा रहा हूँ, आप इसको फॉलो करो पूरा एंड तक, ठीक है ना। टीचर कई बार अलग-अलग तरीके से भी कराते हैं, लेकिन जो मैंने कराया है सबसे बेस्ट और सबसे सिंपल यही है और करेक्ट है, हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट, कोई गलत नहीं कर सकता इसको, एक पॉइंट भी गलत नहीं कर सकता, ठीक है। चलो आगे देखते हैं जरा आप इसमें। हाँ ये राइट इन क्वेश्चन। एक मुझे बात बताओ, अगर चार लाख नौ हज़ार आपको रिसीव हुआ है अमाउंट, समझ रहे हो बात को, चार लाख नौ हज़ार, फोर लाख नाइन थाउजेंड, जिसमें से फाइव थाउजेंड जो है, ये टेन थाउजेंड है बच्चों, फाइव थाउजेंड पिछले साल का है, टेन थाउजेंड अगले साल का है, तो इस साल का अमाउंट आपको कितना मिला होगा? ऑब्वियस है, चार लाख नौ हज़ार में से पंद्रह हज़ार घटा दो तो three lakh ninety four thousand जो अमाउंट है वो आपको इस साल का मिला है। अरे कुछ लोग कम पैसे देते हैं, कुछ लोग एडवांस दे देते हैं, तो हमें तो ये देखना है कि हमारा एक्चुअल कितना है। मेंबर तो इसमें दिया हुआ नहीं है जो मल्टीप्लाई करके लिख दें, तो हम कैलकुलेट करेंगे। अब ध्यान से आगे का पढ़ना क्लास, आगे का ध्यान से पढ़ना, ठीक है। तो आपको जो पिछले साल का मिला है वो पाँच लाख मिला है, थ्री नाइन्टी फोर आपको इस साल का मिला है, और नेक्स्ट ईयर का आपको दस हज़ार मिला है, वो तो आपने लिख दिया। टोटल जो आपको मिला है वो मिला है थ्री लाख, सॉरी वो मिला है फोर लाख नाइन थाउजेंड। आगे ध्यान से पढ़ना, बहुत अच्छी लाइन है, सब लोग जरा कोरिलेट करो। At the end of the year thirty first March two thousand twenty, इस साल के एंड में subscription outstanding for the year thirty first March two thousand twenty वर पंद्रह हज़ार। मुझे बच्चों सिर्फ इतना बताओ, ये जो सब्सक्रिप्शन आउटस्टैंडिंग है ये टोटल है या फॉर द ईयर है, सिर्फ इस साल का है? ये जो आउटस्टैंडिंग आपको दिख रहा है क्लास, ये टोटल बिल्कुल भी नहीं है, ये पंद्रह हजार सिर्फ इस, इस साल का आउटस्टैंडिंग है, यानी कि इस साल का पंद्रह हजार रुपये नहीं आया, कुछ पैसा पिछले साल का भी नहीं आया होगा जिसको हम निकालेंगे। ओके, तो आउटस्टैंडिंग फॉर दिस ईयर, सिर्फ this year, for the year लिखा है, इस साल का पंद्रह हजार है, तो मुझे ऐड करना पड़ेगा outstanding for previous year, previous year का ऐड करके मुझे टोटल लिखना है, ठीक है। आगे देखते हैं, the subscription due but not receive. बच्चों ड्यू बट नॉट रिसीव मतलब outstanding at the end of the previous year. Class जो चीज पिछले साल का एंड है वो इस साल का ओपनिंग होगा, तो ओपनिंग आउटस्टैंडिंग आपको मिल गया आठ हजार रुपए, तो मैं यहाँ लिख देता हूँ आउटस्टैंडिंग एट द बिगनिंग, वो मेरे को मिल गया आठ हजार, यानी आउटस्टैंडिंग बिगनिंग मेरे को क्वेश्चन मिल गया आठ हजार है। क्लियर है यहाँ तक? आगे पढ़ते हैं, आगे पढ़ते हैं क्लास क्या लिखा है ये रहा।
And while subscription receive in advance on the same date, same date मतलब ओपनिंग, आउटस्टैंडिंग आपको दे रखा ओपनिंग का और सेम डेट पे एडवांस बिगनिंग आपको दे रखा अठारह हजार, तो एडवांस बिगनिंग आपको अठारह हजार क्या करना है क्लास, प्लस करना है। एडवांस बिगनिंग आपको प्लस करना है। लो सारी चीजें हो गई ना यहाँ पे, बताओ सिर्फ एक चीज बची है क्या, वो है आउटस्टैंडिंग एट द एंड. अब मेरी बात ध्यान से समझना सब लोग, जरा मेरी बात ध्यान से सुनो, बिल्कुल पिछले क्वेश्चन की तरह है, बिल्कुल सेम टू सेम पिछले क्वेश्चन की तरह है। आपका बिगनिंग का आउटस्टैंडिंग कितना दिया हुआ है क्लास, आठ हजार। ध्यान से समझो, देखो ये रहा आउटस्टैंडिंग बिगनिंग का आठ हजार है, जिसमें से आपको मिल कितना गया है पांच हजार। आपको आउटस्टैंडिंग जो है पिछले साल का पांच मिल गया और आउटस्टैंडिंग था आठ हजार, यानी कि पिछले साल का अभी भी जो आउटस्टैंडिंग है स्टिल आउटस्टैंडिंग है तीन हजार, तो total outstanding at the end आएगा अठारह हजार। समझ रहे हो class? Total outstanding at the end जो है वो अठारह हजार का है, पिछले साल का पंद्रह हजार, सॉरी इस साल का पंद्रह हजार, तीन हजार आपको पिछले साल। भाई देख लो ना, आउटस्टैंडिंग था कितना आठ, जिसमें मिल कितना गया पांच, ये तो रिसीव हुआ है ना भाई, ये तो रिसीव हुआ है ना अमाउंट, तो था कितना बताओ जरा, आठ मिल गया पांच, तो अभी भी तीन आउटस्टैंडिंग। तो total outstanding at the end जो है, जिसमें से तीन हजार पिछले साल का है, पंद्रह हजार इस साल का, ऑन द डेट थोड़ी दिया है, फॉर द ईयर दिया है इस साल का, तो लो हो गया हमारा आंसर। तो हम फोर लाख नाइन थाउजेंड में ऐड कर देंगे एटीन, एटीन माइनस करेंगे एटीन, तो हमारा आंसर आ जाएगा four lakh twenty seven thousand. ये हमारा आंसर आ गया four lakh twenty seven thousand. Clear है यहाँ तक? तो ये हमारा एटीन क्वेश्चन भी कंप्लीट हो गया। तो मैंने आपको class seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty one question करा दिया क्लास। ये सारे के सारे अच्छे लेवल क्वेश्चन है, तीन नंबर तक का एग्जामिनेशन में पूछा जा सकता है। चलो अब एक और क्वेश्चन पे आते हैं, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ट्वेंटी टू, बहुत सिंपल है। अब आप भी बना लोगे क्लास क्वेश्चंस को, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ट्वेंटी टू क्वेश्चन पे जरा हम लोग आते हैं, तो सब लोग आ जाओ ट्वेंटी टू क्वेश्चन पे, कम टू ट्वेंटी टू, ये रहा ट्वेंटी टू क्वेश्चन। चलो चेक करते हैं। एक क्लब है जिसके पास दो सौ मेंबर है, हर कोई हजार रुपए दे रहा है, तो लो इनकम एंड एक्सपेंडिचर में कितना आ जाएगा, दो लाख आ जाएगा। समझ रहे हो बात को? तो मैं करता हूँ, देखो यहाँ पे, यहाँ मैं शॉर्टकट में कर देता हूँ। सब्सक्रिप्शन रिसीव जो है वो रिसीव कितना हुआ है, रिसीव हुआ है दो लाख पाँच हजार, प्लस करेंगे दो चीजें, माइनस करेंगे दो चीजें, और लास्ट में जो जाएगा इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में क्रेडिट साइड, वो तो मुझे पता ही चल गया है कि अगर मेरे पास दो सौ मेंबर हैं और हर कोई हजार रुपए दे रहा है तो मुझे पता है मेरा आंसर दो लाख ही आना है। ठीक है क्लास, आगे पढ़ते हैं। आउटस्टैंडिंग ऑन, आउटस्टैंडिंग बिगनिंग दे रखा है, तो आप सबको पता है आउटस्टैंडिंग बिगनिंग आपको माइनस करना होता है। एडवांस आपको एंड का दे रखा है, तो एडवांस एट द एंड भी आपको माइनस करना है, ठीक है। और एडवांस बिगनिंग आपको दे रखा है, वो आप प्लस करोगे एडवांस बिगनिंग।
एक चीज रह गई क्या इसमें class, outstanding at the end, वही क्वेश्चन में पूछा गया है। आप चेक कर लो क्वेश्चन में पूछ क्या रहा है, आपको निकालना क्या है class, calculate the amount of subscription outstanding at the end of thirty first March two thousand twenty. तो आपके इस साल के एंड का आउटस्टैंडिंग क्या है ये आपको पूछा है। तो outstanding at the end class आपको पूछ रखा है, तो हमें आउटस्टैंडिंग एट द एंड निकालना है, तो मैं इसको एक्स मान लेता हूँ, ठीक है। आउटस्टैंडिंग एट द एंड को मैंने एक्स मान लिया। तो अब मैं सॉल्व करता हूँ इसको, चेक करो कैसे करना है सॉल्व। ये दो लाख पाँच हज़ार है, मुझे इसमें ये प्लस करना है एक्स, प्लस करना है फोर्टीन थाउजेंड। जब कोई चीज़ मिसिंग होती है तो इस तरह से एक्स मान लेते हैं। माइनस करेंगे थर्टी थाउजेंड, माइनस करेंगे forty thousand, is equal to आ जाएगा two lakh, is equal to आ जाएगा टू लाख। तो अगर मैं सॉल्व करूं तो दो लाख माइनस कर देंगे, जो इधर की चीज़ें उधर भेजोगे माइनस में हो जाएगा, और जो प्लस का है उसको माइनस, और जो माइनस का है हम कर देंगे उसको प्लस, तो हमारा आंसर आ गया फिफ्टी वन थाउजेंड, और ये बिल्कुल सही आंसर है। तो आउटस्टैंडिंग एट द एंड मेरे को कितना मिल गया क्लास यहाँ पे, फिफ्टी वन थाउजेंड का मिल गया outstanding at the end. Clear है यहाँ तक? तो ये पूरा का पूरा क्लास टॉपिक हो गया आपका आउटस्टैंडिंग एट द एंड, और आउटस्टैंडिंग एट द एंड हमारा ये आगे आंसर हमारा फिफ्टी वन, और क्वेश्चन था क्लास ये ट्वेंटी टू। ओके, तो ये पूरा का पूरा टॉपिक हमारा कंप्लीट हो गया है। अब मैं आपको जो सिखाने जा रहा हूँ वो है क्लास सब्सक्रिप्शन अकाउंट, क्योंकि कई बार ऐसा होता है, वैसे बहुत कम बार होता है, ज़्यादा बार नहीं होता, कि आपको बोल दिया जाता है कि आप सब्सक्रिप्शन का अकाउंट बनाओ। तो मैं आपको सिखा देता हूँ सब्सक्रिप्शन का अकाउंट कैसे बनेगा। तो ये है क्लास आपका सब्सक्रिप्शन, आपको याद कुछ करना ही नहीं है, जैसा फॉर्मेट वैसा आपका अकाउंट। बस ध्यान रखना यहाँ माइनस है यहाँ प्लस है, जो भी प्लस वाली चीज़ें हैं वो इधर दिखा देना, जो माइनस वाली चीज़ें हैं वो इधर दिखा देना। क्लियर है यहाँ तक? अब जरा हम चेक करते हैं कि कैसे होगा क्वेश्चन। ध्यान से सुनना मेरी बात, ओके, सुनना मेरी बात ध्यान से। तो यहाँ टोटलिंग आएगी। आप मुझे सिर्फ इतना बताओ, सब्सक्रिप्शन इनकम है या एक्सपेंस है? सर सब्सक्रिप्शन इनकम है। इनकम है तो आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन क्या होगा? असेट होगा। और एडवांस सब्सक्रिप्शन क्या होगा? लाइबिलिटी। भाई इनकम अगर आपने समय से पहले ले लिया, इनकम अगर आपने एडवांस ले लिया है तो वो लाइबिलिटी है। समझ रहे हो बात को? इनकम अगर आपने एडवांस में ले लिया है तो वो लाइबिलिटी है, और अगर इनकम आपने कमा लिया लेकिन आपको अभी तक मिला नहीं है तो वो आपका असेट है। तो इसीलिए आपका जो आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन है वो असेट है, इसीलिए वो आएगा टू बैलेंस बीडी में, और जो आउटस्टैंडिंग एंड है वो आएगा बाई बैलेंस बीडी में। तो यानी कि to outstanding beginning by outstanding at the end. Sir आपने डेबिट में क्यों लिखा आउटस्टैंडिंग को? क्योंकि असेट है, असेट का बैलेंस डेबिट, और एडवांस जो है वो लाइबिलिटी है, तो एडवांस बिगिनिंग आएगा क्रेडिट में शुरू होगा, और माइनस क्या होगा एडवांस एट द एंड इस साइड डेबिट में।
तो ये हो गया आपका सब्सक्रिप्शन का अकाउंट, आउटस्टैंडिंग बिगनिंग यहाँ, एंड यहाँ, एडवांस बिगनिंग यहाँ, एंड यहाँ। बाकी जब आपको पैसा मिलता है, सब्सक्रिप्शन मिलेगा तो कैश अकाउंट डेबिट होगा, तो आप क्या लिख दोगे, कैश टू सब्सक्रिप्शन। तो कैश में सब्सक्रिप्शन, सब्सक्रिप्शन में बाई कैश। ये क्या है क्लास, जो सब्सक्रिप्शन आपको रिसीव्ड हुआ है, जो आपको सब्सक्रिप्शन रिसीव हुआ है वो आप वो यहाँ पे लिख दोगे। अब इसके बाद जो भी इधर बैलेंस आएगा, ये बैलेंस कहाँ चला जाएगा क्लास, ये बैलेंस चला जाएगा इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में। किस साइड, क्रेडिट साइड। अगर सब्सक्रिप्शन में टू इनकम एंड एक्सपेंडिचर लिखा है तो इनकम एंड एक्सपेंडिचर में क्या लिख दोगे आप, बाई सब्सक्रिप्शन। चलो मैं रिपीट करता हूं, आप सबको फॉर्मेट तो याद ही है। क्या फॉर्मेट होता है बताओ, आउटस्टैंडिंग बिगनिंग का प्लस, सॉरी आउटस्टैंडिंग एंड का प्लस, बिगिनिंग का माइनस, एडवांस बिगिनिंग का प्लस एंड का माइनस। हम देखो क्या करते हैं बताओ, सब्सक्रिप्शन रिसीव लिखते हैं, ये रहा रिसीव, इसमें प्लस करेंगे outstanding at the end, plus करेंगे एडवांस बिगिनिंग, और जो आएगा इन तीनों प्लस करके जो आएगा उसमें से माइनस क्या करते हैं, आउटस्टैंडिंग बिगिनिंग और एडवांस एंड, और जो बैलेंस आएगा वो कहाँ चला जाएगा, income and expenditure account. Clear है क्लास यहाँ तक, इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट। तो ये पूरा का पूरा फॉर्मेट हो गया आपका सब्सक्रिप्शन अकाउंट का। बिल्कुल सेम, आपकी मर्जी है, आप अकाउंट बना लो, आप स्टेटमेंट बना लो जैसा मैं अब तक कराते आ रहा हूँ, आपकी मर्जी है। लेकिन अगर कभी क्वेश्चन कह दे कि प्रिपेयर सब्सक्रिप्शन अकाउंट, तो बेहतर यही है कि आप सब्सक्रिप्शन का अकाउंट बनाओ, फिर आप स्टेटमेंट मत बनाओ, फिर आप सब्सक्रिप्शन का ऐसा अकाउंट बना लो। वही चीज़ है, इधर प्लस वाली सारी चीज़ है, इधर माइनस वाली, दोनों तरीके से कर लेना, आंसर सेम ही आना है, काम तो हम एक ही कर रहे हैं ना, आंसर सेम आना चाहिए। तो चलो एक क्वेश्चन इसी बेसिस पे करके देखते हैं, और वो है नंबर 23। आ जाओ सब लोग क्लास 23 क्वेश्चन पे, सब्सक्रिप्शन अकाउंट बनाना है। तो बहुत ही सिंपल है, आउटस्टैंडिंग दे रखा है बिगनिंग का एंड का, एडवांस दे रखा है बिगनिंग का एंड का। तो चलो इनको जरा लिख लेते हैं हम लोग, आउटस्टैंडिंग बिगनिंग एंड। तो मैं फॉर्मेट क्लास अलग से नहीं बना रहा, मैं इसी में ही स्पेस बना देता हूँ और इसी में ही हम लोग कर देते हैं, ठीक है। तो ये हमारा पूरा फॉर्मेट रेडी हो गया, तो इसी को ही हम लोग फॉर्मेट में कन्वर्ट कर देते हैं और क्वेश्चन नंबर लिख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर है आपका 23, ठीक है, 23 क्वेश्चन है, क्लियर है यहाँ तक। तो आउटस्टैंडिंग बिगनिंग जो दिया हुआ है वो दिया हुआ है 20,000 का, और एडवांस बिगनिंग दिया हुआ 13,000, आउटस्टैंडिंग एंड दिया हुआ है 18,000, और एडवांस जो दिया हुआ है वो दिया हुआ है 11,000, ठीक है। चारों चीज हो गई। सब्सक्रिप्शन रिसीव जरा चेक करते हैं, ये रहा, ये रहा क्लास 23 क्वेश्चन, 23 है class. Subscription receive during the year 2,10,000, जिसमें से 6,000 जो है वो पिछले साल का है। बच्चों मेरी बात समझना, अगर आपको अगर आपको आउटस्टैंडिंग बिगनिंग आउटस्टैंडिंग एंड दे रखा है तो ये टोटल होगा ना, आपको सीधा दिया हुआ ऑन the date, भाई इस डेट को इतना आउटस्टैंडिंग है, यानी टोटल है। तो भाई टोटल में हमें टोटल अगर दिया हुआ है तो कोई एडजस्टमेंट नहीं करना, सीधा आपने छः हज़ार रुपये कुछ नहीं करना, दो लाख दस हज़ार आपको रिसीव हुआ है तो दो लाख दस हज़ार आप यहाँ पे लिख दो, दो लाख दस हज़ार, बस खत्म। हमारा आंसर इन तीनों को जोड़ दो और हमारा आंसर आ जाएगा, बिल्कुल क्लियर है, डन। लेकिन इस क्वेश्चन में इन्होंने एक पॉइंट एक्स्ट्रा रख दिया है जिसकी वजह से बच्चों को प्रॉब्लम हुई थी। वो पॉइंट ये है कि सब्सक्रिप्शन जो आउटस्टैंडिंग था पिछले साल का, उसमें से चार हजार रुपये डूब गए, यानी कि हमने जो पैसा मिलना था उसमें चार हजार रुपये डूब गए। तो मुझे बताओ ये फायदा है या घाटा है? सिर्फ इतना बताओ, जो चार हजार रुपये डूब गए वो फायदा है या घाटा है? सर घाटा है। तो कल को मैं आपको इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट पढ़ाऊंगा, जिसमें डेबिट साइड हम लोग सारे के सारे एक्सपेंडिचर को लिखते हैं और क्रेडिट साइड सारे के सारे इनकम लिखते हैं। मैंने पहले भी बताया आपको, ये same income and expenditure class eleventh में जो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बनाया था आपने, सेम वही है। तो घाटा डेबिट साइड आएगा, टू बैड सब्सक्रिप्शन, कितना अमाउंट है? चार हज़ार, है ना, घाटा डेबिट में आता है। तो बच्चों एक बात बताओ, अगर आप इनकम एंड एक्सपेंडिचर में टू बैड सब्सक्रिप्शन लिखते हो तो सब्सक्रिप्शन में क्या लिखोगे? बाई बैड डेट्स। और ये कहाँ से आया है? इनकम एंड एक्सपेंडिचर से चार हज़ार। क्लियर है यहाँ तक? कुल मिला के जो बैड डेट है वो घाटा है, तो वो सब्सक्रिप्शन अकाउंट के क्रेडिट साइड आएगा, ध्यान रखना। इनकम एंड एक्सपेंडिचर में डेबिट आएगा, लेकिन सब्सक्रिप्शन में वो चीज़ क्लास आएगा क्रेडिट। तो ये हो गया two lakh forty five thousand, two lakh forty five thousand minus करेंगे थर्टी वन थाउजेंड, माइनस करेंगे थर्टी वन थाउजेंड, तो ये हमारा आंसर आ गया टू लाख फोर्टीन थाउजेंड। और ये कहाँ जाएगा बताओ class? Income and expenditure account में। तो ये हमारा पूरा ट्वेंटी थ्री क्वेश्चन अच्छे से कंप्लीट हो गया। और इसके साथ चैप्टर के सारे के सारे क्वेश्चन मैंने करा दिए, इसीलिए मैंने क्लास आज आ, क्लास ऐसी रखी ताकि मैं आपके सारे के सारे क्वेश्चन करा सकूं। अब बच्चों एक दो क्वेश्चन ऐसे बचे हैं जो आपके लिए मैं होमवर्क छोड़ रहा हूँ, जो बहुत आसान है। आंसर्स मैं आपको ग्रुप में भेज दूंगा उन दोनों क्वेश्चन के, वैसे आप अपने आप बना लोगे क्योंकि आपको मैंने सारे टफ क्वेश्चंस, सारे अच्छे क्वेश्चन, सारे एग्जाम लेवल क्वेश्चन करा दिए हैं। अब जो क्वेश्चन आपका क्लास बचा हुआ है वो एक क्वेश्चन बचा है ट्वेंटी फोर, सिर्फ ट्वेंटी फोर क्वेश्चन जो है वो आपको क्लास बनाना, एक ही क्वेश्चन होमवर्क दे रहा हूँ बस ट्वेंटी फोर, वो आप बना लेना। ट्वेंटी फोर क्वेश्चन अकेला आपको होमवर्क बनाना है क्लास, यकीन मानो ट्वेंटी फोर क्वेश्चन में कुछ भी नहीं है, ट्वेंटी फोर क्वेश्चन में क्लास कुछ भी नहीं है, बस ट्वेंटी फोर क्वेश्चन के अंदर सब्सक्रिप्शन कितना, आउटस्टैंडिंग कितना है, बिगनिंग कितना है, सब चीज़ दिया हुआ है। आपको फॉर्मेट रख देना है। फॉर्मेट क्या है? Outstanding end plus outstanding beginning minus, लेकिन बनाना जरूर। एडवांस बिगनिंग क्या होता है? प्लस, और एडवांस एंड क्या होता है माइनस ऊपर सब्सक्रिप्शन रिसीव, लास्ट वाला अमाउंट आपको निकालना है। तो ये पांच केस हैं, तो आप एक एक करके सारे केस बनाना, मैं आपको सॉल्व करके इसका आंसर भी दे दूंगा। इजीली ये पूरा टॉपिक खत्म हो जाएगा। एक क्वेश्चन छोड़ रहा हूँ बस, लेकिन सबसे पहले आप पूरा फॉर्मेट याद करना, फिर जो क्वेश्चन मैंने करा है वो करना, और फिर उसके बाद एक ट्वेंटी फोर क्वेश्चन है वो आप कर लेना और हमारा टॉपिक पूरा का पूरा फिनिश हो जाएगा। ये आपका होमवर्क है। एक क्लास सारे क्वेश्चन तो इस टॉपिक के हो चुके हैं, एक से एक सब क्वेश्चन करा दिए। एक ये रह गया छोटा सा क्वेश्चन, देखना सोलह, सिक्सटीन, जरा चेक करो सब लोग, सिक्सटीन क्वेश्चन जो है वो रह गया है। सब लोग जरा सिक्सटीन क्वेश्चन को चेक करो, numbering wise sixteen question check करते हैं क्या है। During the year thirty first March twenty subscription receive by Jaipur literacy society चार लाख बीस हजार। ध्यान रखना जो सब्सक्रिप्शन रिसीव हुआ है वो कितना हुआ है, चार लाख बीस हजार, जिसके अंदर चौदह हजार रुपये जो है वो पिछले साल का है, और थर्टी फर्स्ट मार्च ट्वेंटी को सब्सक्रिप्शन आउटस्टैंडिंग कितना है, टेन थाउजेंड है। What amount should be credited to income and expenditure account, तो आपको इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में कितना अमाउंट भेजना है ये आपको क्लास बताना है। ठीक है क्लास यहाँ तक। तो हमें करना क्या है, आउटस्टैंडिंग एट द एंड जो है, आउटस्टैंडिंग एट द एंड कितना है, टेन थाउजेंड, तो आपको मिला कितना है क्लास, चार लाख बीस हज़ार, इसमें प्लस कर दोगे outstanding at the end ten thousand, तो आ गया ये चार लाख तीस हज़ार। अब जिसमें से चौदह हज़ार पिछले साल का है तो घटा दो फोर्टीन थाउजेंड प्रीवियस ईयर का, आ गया फोर सिक्सटीन, सिंपल। भाई दस हज़ार आउटस्टैंडिंग एंड है और फोर्टीन थाउजेंड आउटस्टैंडिंग बिगिनिंग है, तो टेन थाउजेंड को आप ऐड कर दो, फोर्टीन थाउजेंड को माइनस कर दो, फोर ट्वेंटी में आ गया हमारा आंसर। तो आज की क्लास हम यहीं फिनिश करते हैं। सब्सक्रिप्शन टॉपिक हमारा पूरी तरीके से कंप्लीट है, ठीक है। नेक्स्ट क्लास में हम लोग जो पढ़ेंगे वो होगा मटेरियल कंज्यूम, तो यहाँ तक अच्छे से कर लेना। कोई भी, कोई भी क्वेश्चन क्लास ऐसा नहीं है जो मैंने नहीं कराया, एक एक क्वेश्चन करा दिए, फिर भी जो डाउट दिक्कत परेशानी हो वो क्लास आप मुझसे पूछ सकते हो। नेक्स्ट क्लास में हम लोग जो है वो कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। तब तक के लिए good night, bye bye, take care.